मैं देख लेता हूँ ग्रुप में, रुक जाओ, और किसका आया हुआ है। मानस आपका तो हो ही गया था, इसके इस ग्रुप में इसके हैं बस।
सर
कौन से वाले ग्रुप में है आपके?
ये वन पॉइंट जीरो
एकलव्य में तभी आया तुम्हारा क्वेश्चन। अच्छा इसका है दोनों का। हाँ जी चलो इसका पहले देखते हैं। तुम्हारा तो आसान क्वेश्चन लग रहा है, ये क्या पूछ रहा है? एक्सपेक्टेशन तुम्हें एमजीएफ दे दिया है, पूछ रहा है expectation of maximum of zero comma x. So one minus four t square किसका एमजीएफ है?
एक्सपोनेंशियल
टी स्क्वायर तो नहीं होता उसमें, या वन माइनस फोर टी का होल स्क्वायर लिखना चाह रहा है तो फिर गामा हो जाएगा, लेकिन उसके लिए ब्रैकेट इसने नहीं लगाए हैं, ये चीज़ है। या one plus two t one minus two t लिख सकते हो, इसको ब्रेक करोगे तो दो अलग अलग पार्शियल फ्रैक्शन से एमजीएफ आ जाएगा। तो किसी स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन का एमजीएफ है, देखो एक बार, मुझे लगा वन माइनस फोर टी के ब्रैकेट में स्क्वायर होने चाहिए। तुम्हें कहाँ दिक्कत आ रही है? एक्सपेक्टेशन तो मैक्सिमम जीरो एक्स का निकाल लोगे ना। अच्छा ये उसका है, ओके ओके, डबल एक्सपोनेंशियल का है, हाँ जो डबल एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन है ना उसका एमजीएफ है, कंपेयर करो उसके साथ, तो कहाँ दिक्कत आ रही है?
मतलब स्टेटमेंट दिया हुआ है ना उसी हाँ
अरे भाई तो इस तरह के क्वेश्चन तो कई बार हमने किए हैं। Maximum of zero comma x है, तो ये जी एक्स नहीं है, एक्सपेक्टेशन ऑफ जी एक्स है ना ये। और कैसे करते हैं इसका एक्सपेक्टेशन कैसे निकालते हैं?
जी
तो ये ट्राई क्यों नहीं करते हो इसको? ट्राई किए हो इस तरीके से? बिना ट्राई किए क्वेश्चन पूछोगे कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है ना। एग्जाम में तब भी ये क्वेश्चन आएगा तब भी नहीं सॉल्व कर पाओगे एग्जाम में, एग्जाम के बाद फिर मुझसे पूछोगे तब आइडिया आएगा, खुद से करोगे तभी एग्जाम में खुद से आइडिया आएगा। तो इसको सॉल्व करो तो कई बार इस तरह के क्वेश्चन मैंने बताया कि जब भी हो ये ले लो, अब इसको ब्रेक करो, मान लो इसका तुम देख के बताओ डबल एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन का सपोर्ट क्या होता है।
तो इसको ब्रेक करो ना, अब यहाँ माइनस इन्फिनिटी से जीरो कर लो और जीरो से इन्फिनिटी कर लो। अब मैं जो एमजीएफ तुम्हें दे रखा है ना, तुम एक बार डबल एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन तो बुक में देख लो या गूगल पे देख लो ऑनलाइन। डबल एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन के एमजीएफ से कंपेयर करो, उससे पैरामीटर की वैल्यू आ जाएगी, पैरामीटर की वैल्यू आ जाएगी तो उससे तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूशन आ जाएगा, तो फिर पीडीएफ आ जाएगा ना डबल एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन से। अब ये मुझे सॉल्व करना है, अब मुझे सोचना है कि ये यहाँ पे है जी एक्स की जगह अब रख दो तुम maximum of x comma zero, maximum of zero comma x into PDF of x d x, यही है। अब तुम ये देखो यहाँ से कि ये जीरो एक्स में कब एक्स होता है कब जीरो होता है, ये कब एक्स है कब जीरो है, तो मैक्सिमम एक्स कब होगा, जब एक्स जीरो से ज़्यादा होगा। तो यहाँ हो गया zero into PDF D x, यहाँ हो गया x into PDF D x. क्या किया, इस मैक्स की दो वैल्यू लिख दी, एक बार ये जीरो है इस इंटरवल पे और एक बार ये एक्स है इस इंटरवल पे। अब तुम ये तो जीरो ही हो गई, अब तुम्हें बस यहाँ इंटीग्रेशन कर लेना है जीरो से इन्फिनिटी। बताओ डबल एक्सपोनेंशियल का आगे कर पाओगे या क्या करूं मैं?
नहीं बहुत।
देखो डबल एक्सपोनेंशियल पीडीएफ क्या है, पीडीएफ लिखो, जीरो से इन्फिनिटी में इसको इंटीग्रेट करो, जो इसका इंटीग्रेशन हो गया आएगा वो आंसर आएगा, करके देख लो। हम्म। ठीक है, तो एमजीएफ से पीडीएफ लिख लो, पीडीएफ से ये निकाल लो, आगे कैलकुलेट कर लो खुद से, और नहीं हो रहा है फिर पूछो, एग्जैक्टली पूछो कहाँ दिक्कत है। तुम्हें डिस्ट्रीब्यूशन पता था, तुम्हें एक दिक्कत वहाँ रहा होगा कि तुम्हें एमजीएफ शायद पहचान नहीं पाए होगे पहली बात, क्योंकि मुझे भी थोड़ा टाइम लगा उसको पहचानने में, क्योंकि सारे एमजीएफ तुम्हें ना दिमाग में होने चाहिए, जितने भी स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन उसका एमजीएफ दिमाग में होना चाहिए। तो ये डिनोमिनेटर में लैम्डा स्क्वायर डबल एक्सपोनेंशियल में आता है, तो उसके साथ अगर तुम देखोगे जो लाप्लास डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो इसका जो एमजीएफ है ई की पावर म्यू टी प्लस हाफ, तो ये आएगा डबल एक्सपोनेंशियल, डबल एक्सपोनेंशियल इसका पैरामीटर तुम्हारे लिए जीरो कॉमा टू आ गया, ये आ जाएगा। और उसके बाद बस इसके बाद अब देखो तुम तो इसका पीडीएफ क्या है, पीडीएफ लिख लो। इसका जो पीडीएफ आएगा वो आएगा वन बाई टू इंटू, इसका जो पीडीएफ आता है टू इंटू बी, तो one by two into two e की पावर मॉड एक्स, क्योंकि म्यू तो यहाँ जीरो है, तो ये आ जाएगा mod x, x x belongs to real number. अब यहाँ मैंने तुम्हें क्या कह दिया कि यहाँ कह दिया कि भाई ये है जीरो से इन्फिनिटी, तो जीरो से इन्फिनिटी में मॉड एक्स एक्स हो जाएगा, तो ये हो गया वन बाई फोर ई की power minus x d x. अब ये इंटीग्रेशन बाई पार्ट से नहीं कर लोगे, गामा लगा लो, गामा से भी हो जाएगा। तो ये आ गया one by four gamma two, gamma integral है ना, गामा टू हो गया, तो गामा टू तो वन ही होता है, तो आंसर वन बाई फोर आना चाहिए। देखो क्या है, चेक कर लो।
ठीक है भाई, चलो ये
जी।
हाँ नेक्स्ट। सो ट्राई करो, खुद से करके देखो और देखो जहां दिक्कत है एग्जैक्ट पॉइंट पूछो कि यहाँ पे दिक्कत है, तो उससे तुम्हें समझ आएगा कि कहाँ।